लो फ्रेंड्स नमस्कार वेलकम टो यूट्व चैनल आईटीयाई पार्ट शाला फ्रेंड्स आज की इस वीडियो हम देखने वाले हैं हमारे वीडियो का पार्ट सेकंड है इस वीडियो में हम हम देखेंगे ट्रेनिंग आफिसर ट्रेड एलक्रिशन का कोस्चन पेपर जो की 2016 में हो गया है साथ नॉवंबर को हना फ्रेंड्स तो हमने इसके 40 कोस्चन देख लिए थे जी के जी एस ट्रेट के हना तो आईए हम वहां से आगे कंटेन्यू करते हैं अगर आपने अभी तक ह लाइक करके कमेंट जरू करें और अपने दोस्तों में शेयर जरू करें दोस्तों आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर सारे ट्रेट के टीचर्स के जो जो भी एक्जाम हुए हैं उन सब के वीडियो मतलब जो भी है कोस्चन वाइस वह आपको मिल जाएंगे हैं तो आईए शुरू करते हैं हमने यहाँ तक देख लिया था फोटिवे नंबर में एक कोस्चन है ठीक है हमें देखना है फोटिवे नंबर में मनुष्ट एक है ब्लैंक दिया हुआ है मेटल नॉन मेटल कंड़क्टर नॉन कंड़क्टर इसका राइट आंसर है यूम दा हूमन वाड़ होता है यानि किसके ब्यूत क्रवान उपाती होता है तो चालकों के बीच की दूरी के ब्यूत क्रवान उपाती होता है यानि जितनी कम दूरी होगी दो लंबे समांतर धारा प्रहाई चालकों के बीच बल जितनी ज्यादा दूरी होगी उतना कम बल होगा जितना कम दूरी ह कोगी उतना ज्यादा बल होगा ना वियूत करवानुपाती चालकतार के बीच की अगला है प्रत्यावर्ती धारा के संदर्व में आर एमेस खालिस्तान के लिए प्रियुक्त होता है तो मतलब आर एमेस फुल वेल्यूब मतलब फुल बताना इसका रूट मीन इसके वेल्यूब इसका फुल होता है जो कि हमने एसी थिहोरी में पढ़ा है अगला कोश्चन है इसक्रू जैक्स में समाने रूप से होते हैं इसक्रू जैक्स जो होता है उसमें किस टाइप के ठेड होते हैं चूंकि आपने अगर इसक्रू जैक्स द तो इसका right answer है प्रेरिद बोल्टेज निर्मित नहीं होता है जब कुंडली में DC धारा प्रोफाइट की जाती है तो प्रेरिद बोल्टेज निर्मित नहीं होता है ठीक है अगला है निम्न में से कौन से अर्ध चाला के अंदर में रिनात्मक प्रतिरोध लक्षण नहीं होते तो FET याने field effect transistor में रिनात्मक प्रतिरोध के लक्षण नहीं होते संधारित्र की धारिता खालिस्तान के दारा प्रवावित नहीं होती है फिक्वेंसी से capacitor की capacitance प्रवावित नहीं होती है अगला निम्न में से कौन सा पधार्थ चुम्बक को इस्थाई रूप से नहीं रोकत मतलब निम्न में से कौन सा पधार्थ चुम्बक कत्व को इस्थाई रूप से नहीं रोकता है तो वो है ब्रेदू लुहा soft iron अगला प्रशन है ज्या वक्री तरंग रूप का उसत मान होता है ज्या वक्री sinusoidal wave form is 2E max Y2 ठीक है अगला कोश्चन है परिनालिका के कोर का प्रियोग किया जाता है दग कोर ओफ सोलेनाइड इस यूज़ड पर सॉफ्ट आइरन ठीक है अगला कोश्चन है आर्मेचर रियक्शन का प्रभाव होता है अगला कोश्चन है फ्यूज की रेटिंग खलिस्तान में व्यक्ट की जाती है तो फ्यूज की रेटिंग एंपियर में व्यक्ट की जाती है लगुस अंधारित के लिए ओम मीटर की रीडिंग होती है सौर्टिट केपिसिटर के लिए जो है ओम मीटर की रीडिंग सुनने होती है ठीक है अगला कोश्चन है सिंक्रोनस मोटर केवल तब ही चलीगी यदि उसके पास स्लिप जीरो हो अगला कोश्चन है जनरेटिंग इस्टेशन में अल्टरनेटर खालिस्तान से जुड़े होते मतलब खालिस्तान कनेक्शन में जुड़े होते तो इस्टार कनेक्शन में जुड़े होते अगला प्रेश्चन है निम्न में से कौन सी फ्यूस तार में तीवरता से पिघलने का गोण है तो कासा त ठीक है अगला कुश्चन है अनिरंतर हलके और भारी लोड के लिए चक्के के साथ कुन सी डीसी मोटर यूज होगी तो दोस्तों अनिरंतर हलके और कभी भारी कभी हलके लोड के लिए मतलब अचानक से लोड का जाद होना अचानक से लोड का काम होना इन सब के लिए हम डीसी म मोटर यूस करते हैं तो वह है कॉमिलेटिव कंपाउंडेड मोटर संचित्र रूरुप से संयुक्त मोटर ठीक है अगला है साइनुसोडल वेप के लिए फॉर्म फैक्टर क्या होता है 1.1 मन होता है अगला कोश्चन है स्वा प्रेरिद विद्दुद बहाग बल है सेल्फ इंड्यूज डी एंफ इस कुंडली में इसके प्रेरत्व के कारण उत्पन होने वाला बिद्दुद बहाग बल अगला कोश्चन है भाकरा में किस प्रकार का सक्ति सैयंत्र है यानि वह वाट तडाइप और पावर इस्टेशन इन भाकरा यह किसी प्लेस का नाम है तो तो यहां पर किस प्रकार का सकती तान्त्र है तो यह पर हाइड्रो पावर प्लान्ट है ठीक है ख्रेंट्स अगला कोस्चन है इलेवन के इलेवन Southern वी की लाइन अकरी रखंट पर से काम मिला जा सुरी यह कोस्चन सही नहीं है ना इसलिए कैंसिल हो गया है अगले कोस्चन पर चलते हैं लोह चुम्बकात वो पधार्त लोह चुम्बकत पधार्त कैसे होते हैं लोह चुम्बकत पधार्त चुम्बक द्वारत तेजी से आकर्शित होते हैं ठीक है फ्रेंड्स अगला कोस्चन है एक एसी एसी एस आर इस लाइन में यांत्रिक तनाव लाना, टेक अप टू मेकनिकल टेंसन इन दा लाइन, अगला कोस्चन है उत्त सर्चक की संग्रहाई के बीच न्यून प्रतिरोध रीडिंग लगभग होती है, लो रजिस्टेंस रीडिंग बिट्विन एमिटर और कलेक्टर, बिल भी आब और मुच्वल इंडक्टेंस के सिध्धान पर काम करते हैं, ठीक है दोस्तों ध्यान रखना, मुच्वल इंडक्टेंस हना, पारस्वारिक प्रेयरन यहाँ पर सेल्फ इंडक्शन नहीं आएगा, अगला कुश्चन है जब दो बाट मीटर का प्रियोग त्रिपेस अंतुलि होती है, अगला कुश्चन है जो की कैंसल हो चुका था, स्रेणी एक ही आग बुझाने के लिए समान रूप से क्या यूज़ किया जाता है, तो जाग टाइक के अगनी सामक यूज़ करते हैं, फोर्म टाइप एक्स्ट्यूंक्सर, फायर एक्स्ट्यूंक्सर, अगला कुश है, तो चाप को स्थिर करने करिंस में निम्रे सामिल हूंगे, तो चाप कुश स्थिर करने करिंस में। बोल्ट मीटर की शूग रही था पूर्ण पेमाने की बिच्छे पी धारा के ब्यूत करम और दूसरा है ओम बोल्ट दोनों के द्वारा ठीक है अगला कोश्चन है अगला कोश्चन है चार पूल वाले 1500 अर्पिम पर भूमने वाले अल्टरनेटर दोरा उत्पन बोल्टिच की फेक्वेन्सि क्या होगी तो 50 हर्ट्स होगी दोस्तों ना 1504 इसका यह आप आसानी से कर सकते हैं बहुत आसान कोस्चन अगला कोस्चन है निलंबित बिद्धित रोधियों की तरह प्रियोग में लाए गए डिक्स टाइप रोधि में होते हैं मतलब डिस्क टाइप इनसुलेटर एंप्लॉइड एस सस्पेंसान इनसुलेटर है तो 36 तल में डिस्क मतलब डिस्क एन होरिजोंटल प्लेंड अगला कोस्चन और लास्ट कोस्चन है दोस्तों जब समाय रूरूप से एक्सायटेट सिंक्रोनस मोटर पर लोट पर बढ़ाया जाता है तो इसका सक्तिकुनाग लेगिंग से अधिक हो जाता है तो यहां पर हमारे 75 कोश्चन पूरे हुए एलेक्ट्रिशन ट्रेट का यह कोश्चन के पर हमारा दो पार्ट में हैं दोस्तों ह होना हो यह कुश्चन आपको कैसे लगे इसका कमेंट करके जरूर बताइए हना मिलते हैं अगले ट्रेट के अगले कुश्चन पर किश्चन तब तक के लिए नमस्कार जैहिं करते हैं